नमस्कार हम लेकर आये एरोटेक टर्बो 400 लिटर अब इस सीरीज में हमारे पास 300 लिटर 400 लिटर 600 लिटर 800 लिटर 1000 लिटर 1500 लिटर और 2000 लिटर में यह प्रेयर अविलेबल है यह जो प्रेयर है हमें अंगुर में उसके बाद अनार में आम में और संत्रा में काम करते हैं यह अब ही जो आप यूनिट देख रहे हो यह एरोटेक 400 लिटर 24 इंच वाला यह मॉडल है इसमें सिंगल फैन डबल फ साही होगा तो भी वह मिल जाता है एरोटेक तर्बो 400 लिटर यह जो मॉडल है पास्तों पचास मतलब 22 इंच का जो फैन है यह आपका 20 HP और अबो टैक्टर के ऊपर चलेगा अगर इसमें आपका 616 mm का फैन है मतलब 24 इंच का फैन है तो इसके लिए आपको 22 HP और उसके ऊप पर वाले टैक्टर की जरुवत पड़ेगी और यह जो मॉडल है सारा अपना पीटियो जो होता है 540 rpm के ऊपर चलेगा अभी हम बात करेंगे टैक्टर के इंजिन रेटेड़ आर्पियम की तो हर एक टैक्टर के जो इंजिन रेटेड आर्पियम होते हो अलग-अलग होते है हमारा जो स्प्रेयर है इसके लिए 540 rpm की जरूत होती है लेकिन बहुत सारे टेक्टर ऐसे है कि वह 540 rpm के लिए इंजिन रेटेड आर्पियम अलग-अलग होते है तो हमें मिनिमम जो चाही होते है 400 से लेके 400 तक आर्पियम चाही होते है पीटियो के तो उसके लिए जो अभी ह लेकिन हमें जरूत कम होती है इसके लिए अगर आपने 1500 या 1600 rpm इसके रखे टेक्टर के तो आपको पीछे जो है 4500 पीटियो आर्पियम मिल जाते है उसी सब में मार्केट में बहुत सारे अलग-अलग टेक्टर है कुबोटा टेक्टर से जॉन डियर टेक्टर से उसके बाद पावर ट्राक से फार्म ट्राक से सवराज टेक्टर से तो हर एक टेक्टर के जो इंजिन रेटेड आर्पियम होते है वो अलग-अलग होते है तो आपको क्या करना है कि उसका जो पीटियो आर्पियम जो मिल रहा है वो कौन से इंजिन रेटेड आर्पियम के उपर मिल रहा वो engine rated rpm आपको machine के लिए रखना है आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि यह जो attachment है आगे कि यह महिंदरा जियो की है इस तरह से आपको यहाँ पर आटेच करनी है अब यहाँ पर देख रहे हो कि यह जियो की जो attachment है हमने इस hole को इस तरह से match किया है मैच करने के बाद आपको यह जो पीन दिख रही है इसमें इंसर्ट करके इसको लॉक करना है इस प्रेर में हमने 3-axis टो बार दिया है आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह 3-axis टो बार है यह जो टो बार है इसमें यह जो एटेश्मेंट दिये यह टेक्टर साइड में लगती है यह अभी महिंद्रा जियो टेक्टर है इसलिए हमने यह एटेश्मेंट दिये अगर यह मौडल चेंज हो जाएंगे या फिर टेक्टर चेंज हो जाएंगे तो यह एटेश्मेंट चें और यह जो पीछे वाला यह मशिन को टर्ण के लिए यूज होता है यहां पर आप देख रहे हो कि हमने दोनों साइड के पीटियो लागा लिए पीटियो लागाने के बाद दोनों ओर लैप करने के बाद हमें दिख रहा है कि 32-40 mm जो लेंथ है उसकी वह थोड़ी ज्यादा है तो उसको हमें कटर से कट करना है और फिर इसको प्रॉपर वे से प This today करना है अभी देख सकते हो आपके किस तरह से इसको हम एक्ने sudah कर रहे हैं और हमें यह भी इंश्नर करना है इसका जो लौक है। अभी लोक है बिज प्रॉपर तरह से फीट हो गया है इस जो अब अब देख रहे हो कि ये पूरा जो है ये wide angle PTO shaft है इसमें जो बड़ा end होता है वो machine के side से attach होता है और चोटा end जो होता है वो uh इसके बाद टेक्टर की जो position होती है उसके इसाफ से इसकी जो length होती हो कम जादा होती है तो हमें इसको भी cut करना है हमारे टैक्टर की हिसाफ से उसके बाद ये उपर वाला कवर ना गुमे इसके लिए हमें इसको चेक चेंड दिया है उसको इस हिसाफ से आपको अटेज करना है उसके बाद ये जो वाइड एंगल पी टीओ शाफ्ट होता है इसका फंक्षन जो होता है ये 20 डिग्री में टर्न होता है तो आपकी जहां पर भी टर्निंग की जरुवत है तो यहां पर बिना पीटियो रुकाएं आप इसको टर्क कर सकते हो अभी हम जो 400 लिटर लेके आए इसके स्पेर पार्ट जो है या जो पार्ट है उनके क्या-क्या फंक्षन होते है इसके बारे मे इसका जो क्लाइमेटिक फैक्टर है इसके साथ कोई अफेक्ट नहीं होता उसके बाद इसमें जो भी हम असेडिक टाइप के केमिकल डालते है उसका भी इसके साथ कोई रियक्शन नहीं होता तो यह जो टैंक है सालो साल ऐसे ही रहती है एरोटेक 400 लिटर में हमने 22 इंच फैन के लिए पचपर LPM का डाइफ्राम पंप दिया है उसके बाद 24 इंच के लिए हमने 75 LPM का डाइफ्राम पंप दिया है यह जो डाइफ्राम पंप होता है इसमें moving part कम होने की वज़े से इसमें maintenance जो होता है वो बहुत कम निकलता है इसके बाद हमने 40 बार के उपर open होने वाला safety relief fall इसमें दिया हुआ है तो safety relief fall क्या होता है कि pump में जैसे 40 बार के उपर pressure बढ़ जाता है तो यह automatically open हो जाता है उससे आप में pump में कोई damage होता नहीं है इसमें हमने rubber coupling दी हुए rubber coupling जो है टेक्टर की तरफ से जो भी jerks या shocks आएंगे उसको absorb करने का काम ही rubber coupling करती है उससे आपकी जो main assembly जैसे pump gearbox यह शौक फ्री रहता है एरोटेक 400 लिटर में जो आपका सुका chemical होता है उसको mixing करने के लिए हमने basket mixture दिया हुआ है अब आप देख रहे हुए कि यहाँ पे हमने wall section दिया है तो यह जो आगे वाल लगाया है यह हमारा extra handgun जो है उसके लिए हमने लगाया है और यह जो उपर वाला लगाया है अभी यह off position में है यह हमारा basket mixture का है जो भी आपका सुका chemical रहेगा उसको पिगलाने के लिए इसको on करना है आपको chemical डालने के बाद और जैसे chemical आपका जो होगा वो डाइलूट हो जाएगा उसके बाद तुरंत आपको इसको off करना है अगर प्रॉपर मिक्सिंग के लिए एजिटेटर इस्तिमाल किये है चार सो लीटर में हमने पानी ड्रेन करने के लिए ड्रेन वाज दिया हुआ है इस स्प्रेयर में हमने ये कंट्रोल पैनल दिया है कंट्रोल पैनल में प्रेशर गेज मीटर कंट्रोल लीवर और प्रेशर नौम है तो इसमें 5 मोड ओप्रेशन होते है पहला होता है बाइपास मोड इस मोड पे आपका जो भी वाटर है वो कंट्रोल पैनल तक आएगा और वो आपस tank में चला जाएगा, इसको हम bypass mode बोलते हैं, उसके बाद ये आता है आपका pressurize mode, pressurize mode में क्या होता है, कि पूरे assembly में आपका pressure create हो जाता है, और जो pressure gauge है, उसमें ये pressure clockwise गुमते ही, pressure create हो जाता है, और आपका pressure set हो जाता है, जैसे आपको ये clockwise गुमा होगे, इसका pressure nozzle on-off कर सकते हो, और both side के भी nozzle आप इसक में on-off कर सकते हो, अभी हम बाद करेंगे air conveyor system के बारे में, तो ये जो फैन है, ये river strain technology का फैन है, मतलब ये आगे से यहाँ से हवा खीचेगा, हवा खीचने के बाद हमने इसमें gear box दिया है, gear box में दो forward और एक neutral gear है, मतलब high low neutral, आपकी canopy के इसाफ से और climatical condition के इसाफ से आप इसमें high low neutral choice कर सकते हो, उसके बाद अंदर हमने इसमें inlet vanes दिया है, inlet vanes क्या करता है, जो भी air output ह होती है, उसको एक सरी का खीचने का का काम inlet vanes करता है, inlet vanes के बाद हमने main fan डाला है, main fan में क्या होता है, कि fan गूमता है, गूमने के बाद आपकी जो air ये पीछे आ जाती है, जैसे आपकी air पीछे डिलिवर होती है, यहाँ पे हमने counterfinze डाले है, counterfinze का क्या होता है, left और right की air equal करने का का काम counterfinze यहाँ पे करता है, उसके बाद आप जो पीछे देख रहे हैं, पीछे हमने ये recovery plate दी हुए, recovery plate का का काम क्या है, कि जैसे fan 360 degree में गूमता है, नीचे वाला portion हमारा बंद रहता है, तो वहाँ से हवा जो होती है, यहाँ से हवा वेस्टेज हो जाती है, उसक को बोलता है, recovery plate, यह AeroTek 400 लीटर में 550 मतलब 22 इंच और 616 मतलब 24 इंच इसमें single fan और double fan आते हैं, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं, यह single fan sprayer है, double fan machine में थोड़ा changes होता है, इसमें inlet mains, recovery plate और counterfinze निकल जाते हैं, और उसकी जगह पे दो fan होते है, एक fan जो गूमता है, वो clockwise गूमता है, और दूसरा जो fan होता है, वो anticlockwise गूमता है, इससे क्या होता है, left और right का जो air equal balance है, वो बना रहता है, अभी हम बात करेंगे nozzle की उपर, जो 22 इंच का fan size होता है, उसमें 10 nozzle आते हैं, और 24 इंच fan size में हमारे 12 nozzle आते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक site मे अभी जो nozzle दिया है, हमने 1.0-dix का दिया है, यह regular spray के लिए हमें use करना है, उसके बाद दूसरे side में हमने जो दिया है, वो ATR 60 का nozzle दिया है, तो यह जो nozzle है, हमें dipping या फिर PGR purpose के लिए हमें use करना है, इसमें से 100 लिटर से लेके 1500 लिटर पर एकर आपका water volume spray हो सकता है, इसके जैसे आप इस nozzle को ऐसा करोगे, तो यह nozzle off हो जाएगा, अभी हमारे area में दो type का plantation होता है, उसमें Y shape plantation होता है, और mandap shape plantation होता है, तो आपके canopy और plantation के हिसाफ से आपको यह nozzle का जो direction है, आपको रखना है, तो mandap के लिए आप ऊपर के nozzle या नीचे के nozzle जिस हिसाफ से आपकी canopy grow होग कि उस हिसाफ से आप nozzle को adjust कर सकते हो, इसमें आपको दिख रहा है कि यह जो area diaphragm होता है और nozzle होता है, इसकी position same होनी चाहिए, position IC नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए हमने क्या किया है, पीछे एक check nut दिया है, यह आप देख सकते हो कि यह हमने एक check nut दिया है, यह इस check nut को आपक कि इस हिसाफ से nozzle को इस हिसाफ से या फिर आपको जिस भी direction में चाहिए, उस हिसाफ से आप इसको adjust कर सकते हो, अब यह आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमने दो type के filter दिये, यह जो दिख रहा है, यह suction filter है, और यह वाला line filter है, suction filter जो है, टाइंग की तरफ से जो भी पानी आता है, तो 50 mesh तक वाले जो भी पार्टीकल होते है, उसको clean करने का काम यह suction filter करता है, उसके बाद यह जो nozzle filter है, हमने nozzle के पहले लगाया है, यह 80 mesh तक के particle clean करता है, ताकि आपके जो nozzle है, blockage और chocop नहों पाए, AeroTec 400 liter में हमने 3-way adjustable tubeless tire दिये हुए, तो इसको हम उपर नीचे कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, और अंदर बार भी कर सकते हैं, यह जो tire size है, इसमें आपको बड़ी tire size भी मिलती है, वो optional है, उसके बाद हमने पीछे scrapper दिये हुए, आपका जो भी स्वाइल टाइप रहेगा, उसके हिसाब से आप इसको adjust कर सकते हो, यह automatically आपका कीछट निकलता रहेगा, तो water tube level जो है, टैंक में कितना पानी भरा है, या फिर कितना पानी बचा है, यह देखने के लिए हमने यह आपे water tube level दी है, safety purpose के लिए bumper की सुविदा, दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक जरूर कीज़े, कमेंट कीज़े, शेर कीज़े, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए, मुल्डियो जरी के लिए यहां बुलिए इसक्राइब करना मत बुलिए यह वीज़े, जापको यह वीडियोदिक्या काला मत, भीज़े, प्यौब यह जफलो सब्सक्राइब के लिए बुलिए यह बुलिए।